दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं thirty cross thirty six plan की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। हमारे एक पेड सब्सक्राइबर हैं, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया। उन्हें केवल फ्रंट एलिवेशन चाहिए था, तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को मैंने डिज़ाइन किया है। और यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा एक्सटेंड कर दिया है, तीस बाई छत्तीस कर दिया है, जबकि उन्हें फ्रंट का तीस फीट ही चाहिए था। तो इसी प्लान को पूरा डिस्कस करेंगे। इसका फ्रंट एलिवेशन ये विलेज के लिए है, गाँव के लिए बेहतरीन सा प्लान, जिसमें आपको बेहतरीन सा एक बारंदा और बेडरूम, लेट बाथ वगैरह सारी डिटेल मिलती है। तो इस मॉडल को डिस्कस करने से पहले अगर आपने अभी तक इस Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, सब्सक्राइब बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। Small House Plan पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते हैं, नए नए मॉडल्स मिलते हैं, तो आप इस चैनल पर आएँ और यहाँ पर आइडिया लेकर अपने घर को बनवा सकते हैं। तो आज का जो प्लान है तीस बाई पैंतीस छत्तीस फीट में, वो पूरा डिस्कस करेंगे। तीस इसका फ्रंट है और छत्तीस इधर से है। तो फ्रंट एलिवेशन की बात करें, मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये रेलिंग है इसकी, जो आप देख पा रहे होंगे, ये रेलिंग का पूरा डिज़ाइन मैं जूम करके इसलिए दिखाता हूँ इसे आपको रियलिस्टिक व्यू इसका देखने को मिल जाए। और नीचे वाला जो आपका ये डिज़ाइन है, ये कर्व शेप में, ये आप देख पा रहे होंगे डिज़ाइन का पार्ट, ये पिलर्स हैं, उस पर एक कर्व शेप पूरा मैंने डिज़ाइन किया है और ये विंडो का डिज़ाइन। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने स्लोप दिया है बीच में, दोनों साइड स्टेयर्स दिए हैं जिसके माध्यम से ऊपर चढ़ पाएंगे। मेन डोर है और आगे दो बेडरूम है जिसमें ये देखिए विंडो दी है और आगे लगभग सात फीट का आपका ये बारंदा देखने को मिलता है, जिसमें ये पिलर्स मैंने दिए हैं साइड में, जिससे आपके घर का एक यूनिक लुक मिले। तो सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करते हैं। ये इसका ग्राउंड फ्लोर है, जहाँ पर देखिएगा ये आपको डिज़ाइन मिल रहा है और फ्रंट मिल रहा है। और ये सात फीट का जो बारंदा, ये देखिएगा यहाँ से यहाँ तक सात फीट है लगभग। और ये ऊपर ओवरऑल ये मेन डोर यहाँ से एंट्री करेंगे तो छः फीट का ये पासेज दिया है, साढ़े छः फीट का। और इसका दोनों साइड दो बेडरूम है, और जिसके लिए मैंने यहाँ पर इधर से डोर और इधर से विंडो दिया है इसके लिए। और इस वाले बेडरूम के लिए भी इधर से डोर और विंडो यहाँ पर है, फ्रंट से ऑलरेडी मैंने विंडो दे रखा है। तो इधर से पासेज आप होकर जाते हैं अंदर तो आपको एक बड़ा सा हॉल मिल जाता है यहाँ पर। ये देखिए बड़ा सा हॉल, और इस हॉल के साइड में ये आपका किचन एरिया है और इसके साइड से स्टेयर्स गया है। साइड ये आपका जगह छूटा होगा जहाँ से आप यहाँ से जाकर आप अपने ये लेट एंड बाथ को मैंने कॉर्नर पर डिज़ाइन किया, इसे आप इस्तेमाल कर पाएंगे। स्टेयर्स भी यहीं से गया है, यहाँ से जाने का रास्ता भी है लेट एंड बाथ को इस्तेमाल करने के लिए। उसके आगे आपका एक किचन एरिया मैंने दिया है। ये एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल आपको मैंने दिया है, जहाँ पर बेडरूम वगैरह मैंने क्रिएट नहीं किया है। और दो बेडरूम है, ये डाइनिंग हॉल है, ये किचन है और ये लेट एंड बाथ, ये आपका स्टेयर्स है। तो ये ग्राउंड फ्लोर पर ओवरऑल जो मैंने क्रिएट किया था वो बता दूं। साइड से अगर हम बात करें, ये देखिए बिल्कुल एक ही लाइन पर सारे पिलर्स खड़े हैं और साइड से व्यू आपको ऐसा मिलेगा। फ्रंट से व्यू की अगर हम बात करें तो आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि देखिए फ्रंट एलिवेशन है साथ ये जो पिलर्स के डिस्टेंस है, ये सभी पिलर्स के बीच में डिस्टेंस है दस दस फीट है, क्योंकि तीस फीट टोटल है। तो सबसे पहले यहाँ पर जीरो फीट पे ये है, इसके बाद दस फीट पे, बीस और तीस फीट पे। तो ये दस दस फीट की डिस्टेंस पर पिलर है और उसी में ये डिज़ाइन मैंने क्रिएट किया हुआ है। तो ये ओवरऑल फ्रंट एलिवेशन हो गया, फ्रंट की बात हो गई और ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका देखिए फर्स्ट फ्लोर है जिसमें मैंने ऑलरेडी बता दिया था, चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री, फ्रंट में साढ़े तीन फीट का रेलिंग। अब रेलिंग की जो डिज़ाइन है, जो आपका पहला वाला बारंदा था वहाँ से ऐसे यहाँ राउंड कलर का क्रिएट किया है, फिर से सीधा, फिर से हल्का सा राउंड, फिर राउंड है। और ये डिजाइनिंग आप देख पा रहे हो बहुत ही आसानी से ये राउंड कलर की डिज़ाइन मैंने यहाँ पर दी है, जो आपको एक बेहतरीन सा लुक देता है। ओवरऑल अगर हाइट की बात करें तो साढ़े तीन फीट का है। ये कुछ पीओपी की डिज़ाइन है जो आप साइड से देख पा रहे होंगे, जो एक्स्ट्रा आगे की तरफ बढ़ा ये पीओपी से क्रिएट किया जाता है, वो मैंने क्रिएट किया है। और ये लाइटें लगा दी हैं। तो ओवरऑल 30 बाई 36 फीट में ये पूरा मकान आपका बनकर रेडी हो जाता है, जो कि विलेज के लिए प्रॉपर है, विलेज के लिए अच्छा है क्योंकि वहाँ पर बारंदा वगैरह की आवश्यकता होती है। तो ये मॉडल आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। किसी भी टाइप का अगर मॉडल बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि नंबर हमारा व्हाट्सअप का डिस्क्रिप्शन में है, और आप हमें यहाँ पर कॉन्टैक्ट करें। अगर इसका कॉस्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर पर जाकर small house plan application download कर लें और वहाँ पर आपको कॉस्ट पता चल जाएगा। वीडियो को लाइक करें अगर अच्छा लगा हो, शेयर करें। Thanks for watching.